नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, बेहद शांत, बेहद गंभीर, हमेशा सादगी के साथ रहने वाली, दिखने वाली डिंपल यादव। डिंपल यादव मैनपुरी की सांसद हैं, अखिलेश यादव की पत्नी हैं। इस उपचुनाव में अखिलेश यादव ने डिंपल को खास तौर पर करहल की जिम्मेदारी दी थी। करहल में चुनाव जिताने की जिम्मेदारी दी थी क्योंकि वहां तेज प्रताप यादव चुनाव लड़ रहे थे। जब करहल में डिंपल यादव ने कील कांटे दुरुस्त कर दिए तो अखिलेश के कहने पर बिल्कुल आखिरी वक्त में सीसा मऊ डिंपल यादव पहुंचती हैं। और नतीजा क्या है दोस्तों, जिन दोनों सीटों की जिम्मेदारी डिंपल यादव के पास थी, चाहे वो करहल की सीट हो या फिर सीसा मऊ की सीट हो, दोनों सीटों पर डिंपल यादव ने बाजी पलट के रख दी। और डिंपल यादव की मेहनत, डिंपल यादव की रणनीति, इसका परिणाम यह है कि दोनों सीटों पर समाजवादी पार्टी को जीत मिली है। करहल की सीट में तकरीबन बीस हजार से ज्यादा वोटों से और सीसामऊ में आठ हजार से ज्यादा वोटों से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी चुनाव जीत गए हैं। सीसामऊ में नसीम इरफान सोलंकी और करहल में तेज प्रताप यादव चुनाव जीतकर विधायक बन गए हैं। करहल में चुनाव इस वजह से हुआ क्योंकि अखिलेश यादव यहां सिटिंग विधायक थे, वो सांसद बन गए कन्नौज के, इस्तीफा दिया, इसलिए वहां चुनाव हुआ। और सीसामऊ की सीट पर चुनाव इसलिए हुआ क्योंकि मौजूदा विधायक इरफान सोलंकी की सदस्यता एक सजा के मामले में चली गई थी, इसके बाद यह चुनाव हुआ। भारतीय जनता पार्टी ने करहल की सीट पर यादव परिवार के ही रिश्तेदार और रिश्ते में तेज प्रताप के फूफा अखिलेश यादव के बहनोई लगने वाले अनुजेश प्रताप को टिकट दिया, लेकिन वो चुनाव हार गए। सीसामऊ में सुरेश अवस्थी को उतारा, उनको भी नसीम सोलंकी ने हरा दिया। अब दोस्तों याद कीजिए करहल की जनसभाएं और सीसामऊ में डिंपल यादव का रोड शो। अगर आपके जहन में नहीं आ रहा है तो मैं आपको वो तस्वीरें दिखाता हूं दोस्तों। ये देखिए, ये सीसामऊ की तस्वीर है, ये सीसामऊ की तस्वीर है, ये करहल की तस्वीर है और ये भी करहल की तस्वीर है। सीसामऊ में नसीम सोलंकी के साथ डिंपल यादव नजर आ रही हैं, रोड शो कर रही हैं और इस तस्वीर में नसीम सोलंकी हैं, डिंपल यादव हैं, कोई बच्ची डिंपल यादव से गले मिलने के लिए आई है और विधायक रागिनी सोनकर भी डिंपल यादव के साथ मौजूद हैं। तो इस जनसभा में आप देख सकते हैं दोस्तों, जो ये जनसभा है, तेज प्रताप यादव हैं और डिंपल यादव हैं, चांदी का मुकुट पहने हैं, हाथों में तलवार है, तेज प्रताप के हाथों में गदा है और यहां एक बुजुर्ग महिला, ये देखिए, एक बुजुर्ग महिला डिंपल यादव से मुलाकात करने के लिए मंच पर आई हैं और डिंपल यादव उनसे बातचीत कर रही हैं। महिला ने डिंपल यादव का हाथ पकड़ रखा है। जिस तरीके से परिवार के लोगों के साथ संवाद होता है, कुछ वैसा ही संवाद यहां हो रहा है। ये वो तमाम तस्वीरें हैं जो बताती हैं कि डिंपल यादव ने किस तरीके से इन दोनों सीटों पर अपनी ताकत झोंकी और डिंपल यादव की मेहनत का यह परिणाम हुआ कि करहल और सीसामऊ दोनों जगह समाजवादी पार्टी को जीत मिल गई, विजय मिल गई, यानी समाजवादी पार्टी के विधायकों की संख्या में इजाफा हो गया है। दो विधायक समाजवादी पार्टी के और हो गए हैं। तेज प्रताप यादव अब सदन में होंगे, यानी शिवपाल यादव और तेज प्रताप यादव विधानसभा संभालेंगे, जबकि यादव परिवार के जो बाकी सदस्य हैं, अखिलेश यादव, डिंपल यादव, धर्मेंद्र यादव, आदित्य यादव, अक्षय यादव, ये तमाम लोग लोकसभा में मोर्चा संभालेंगे और इसके अलावा रामगोपाल यादव राज्यसभा में मोर्चा संभालेंगे। यानी कुल मिलाकर पूरी तरीके से समाजवादी पार्टी ने घेराबंदी कर ली है। सड़क के साथ साथ सदन में भी समाजवादी पार्टी लगातार मजबूत हो रही है और इस जीत का पूरा पूरा क्रेडिट अगर किसी को जाता है वो डिंपल यादव को जाता है। डिंपल यादव ने ही इन दोनों सीटों पर बाजी पलट कर रख दी और आने वाले वक्त में डिंपल यादव की भूमिका और बड़ी हो सकती है दोस्तों, और बड़ी जिम्मेदारियां डिंपल यादव को मिल सकती हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में मेरे साथ इतना ही। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।